नमस्कार मैं आपको न्यूबोन बेबी की फीडिंग के बारे में इपोर्टेंट फैट्स बताना चाहता हूं जितना जल्दी बर्थ के बाद संभव होसके बच्चे को अपना दूद लाना शूर कर दें और मा का दूद बच्चा पीए उसके लिए थोड़ा सा उसका भूखा जरूरी है अगर हम ऊपर की चीए दे के जैसे ऊपर का दूद या चीनी का पान ने या फिर शहर दोगर देंगे तो उसे बच्चे की भूख कथम जाती है और बच्चा अकसर सोज़य रहता है इसलिए ऊपर की चीए ना दे केवल धहरकी आप शकता है और अपना दूद मा अगर पहले एक सब्ता में ही मा का दूद उसने पीना शूब कर दिया फिर तो बड़े अची बात है अधरवेज हमें बाद में परशानी उठानी पड़ती है चाहे नॉर्मल डिलूरी हो या सिजने डिलूरी हो दोनों में ही मा बड़े दहर के साथ अमना दूद पिलाना श होती है तो इसलिए हम भी ध्यान रखें केवल इसमें पोजिटिविटी और दहर की जरूद होती है बाकी बच्चे को मा का दूद अच्छी मात्रा में मिले इसके लिए मा की डाइट बड़ी नुट्रीशिस होनी चाहिए और मा जैसे-जैसे समय बढ़े एक सब्ता की बाद दो सब्ता की बाद फीजिकल एक्टिटी मा अपनी बढ़ा है जिसे कि दूद अच्की मात्रा में मले मा स्ट्रेस फ्री रहे इसके लिए मा योगा भी करे योगा बेसिक योगा प्रैटिसेद जैसे आर्टिनेटी ब्रीधिंग या नो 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 प्रानयाम और मेडिटेश जैसे ओम चैंटिंग ब्रामरी प्रानयाम इनकी हैल प्ले इसे इन योगा करने से मा के एनबोलिक हार्मस बढ़ जाते हैं और केटबोलिक हार्मस का लेवल कम है जिसे कि मिल्क प्रोडेक्शन लेटरी बढ़ता है अगर फिर भी मा को लगता है कि मेरा दूद कम है तो मा को से प्रामर्श लेकर जैसे शतावरी आदे के कैप्सूल्स होते हैं वो ले सते हैं मा बागे दूसरी गौहिया में लेसते हैं जिसे कि दूद बढ़े लेकिन उपर का दूद बलाने से बच्चे एक बर मा का दूद पीना इस्टाब्रेश हो गया तो लबग 6 मिने तक उपर क दूद ना देना पड़े और मेरे बस कई परेंट्स आते हैं कि दोचा हमें एक दो मेने के बाद जोब पर जाना है तो क्या उपर से दूद पलाना भी शुकर दें बाद में तो पीन नहीं पाएगा बच्चा तो मैं कहता हूं कि नहीं जब आपको जाना हो उस दिन से ही हुआ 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 झालु आपीनग का थे अगा है एôm, आपको हमे दो हमेंट्स आते हैं दोणिड़ते हैं ट आते हैं